इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Clofranil 10 टैबलेट एक ट्राईसाइक्लिक एंटीडिप्रेसेंट है। इसका उपयोग वयस्कों में जुनूनी बाध्यकारी विकार यानी कि ओसीडी के इलाज के लिए किया जाता है। यह तंद्रा यानी कि नोकोलेप्सी के बार बार होने वाले हमलों से जुड़ी मांसपेशियों की कमजोरी यानी कि कैटाप्लेक्सी का भी इलाज करता है और अन्य दवाओं के प्रति अनुत्तरदायी अवसाद का प्रबंधन कर सकता है। Clofranil 10 टैबलेट दिमाग में उन केमिकल मैसेंजर के स्तर को बढ़ाने का काम करता है जो मूड को स्थिर और बेहतर बनाते हैं। इसे सोने से पहले लेना बेहतर है क्योंकि इससे आपको नींद आने का एहसास हो सकता है। इसे भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर प्रभाव के लिए आपको इसे प्रत्येक दिन एक निश्चित समय पर लेना चाहिए। खुराक और अवधि आपके डॉक्टर द्वारा तय की जाएगी ताकि आपको अपने लक्षणों को नियंत्रित करने के लिए सही मात्रा मिल सके। अगर आपकी कोई खुराक छूट गई है तो याद आने पर जल्द से जल्द इसे लें। किसी भी खुराक को न छोड़ें और बेहतर महसूस होने पर भी उपचार का पूरा कोर्स पूरा करें। डॉक्टर से बात किए बिना इस दवा को अचानक बंद नहीं करना चाहिए। दवा को रोकने से पहले आपकी खुराक को संशोधित या धीरे धीरे कम किया जा सकता है। इस दवा के सबसे आम Side effects में अपच, भूख न लगना, मुंह में सूखापन, मतली और कब्ज शामिल हैं। यह चक्कर आना और उनींदापन भी पैदा कर सकता है। गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता हो जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है। चक्कर आने की संभावना को कम करने के लिए यदि आप बैठे या लेटे हुए हैं तो धीरे धीरे उठें। इससे कुछ लोगों का वजन भी बढ़ सकता है। अधिकांश सामान्य दुष्प्रभाव हल्के और अस्थायी होते हैं। आपका डॉक्टर साइड इफ़ेक्ट को रोकने या कम करने के तरीकों का सुझाव देने में सक्षम हो सकता है यदि वे आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं होते हैं। इस दवा से जुड़े गंभीर दुष्प्रभाव दुर्लभ हैं। इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को यह बताना ज़रूरी है कि क्या आप उसी या किसी अन्य बीमारी के लिए हाल ही में कोई अन्य दवा ले रहे हैं या ले रहे हैं। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को यह दवा उचित परामर्श और सावधानी के साथ लेनी चाहिए। यह दवा नशे की लत नहीं है, लेकिन यदि आप इसे अचानक लेना बंद कर देते हैं तो आप अतिरिक्त दुष्प्रभाव यानी कि वापसी के लक्षण का अनुभव कर सकते हैं। अगर आपको अचानक मूड में कोई बदलाव दिखाई देता है या आपको आत्महत्या या खुद को नुकसान पहुंचाने के विचार आते हैं तो आपको बिना देर किए डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। साथ ही इस दवा को डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार सख्ती से लेना याद रखें क्योंकि इस दवा की अधिक मात्रा से गंभीर स्वास्थ्य आपात स्थिति हो सकती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।